दोस्तों, घर में तुलसी रखने की परंपरा आज की नहीं बल्कि प्राचीन काल से ही घर के आंगन में tulsi puja की परंपरा रही है। फिर चाहे वो किसी राजा का घर हो या किसी गरीब का, घर में tulsi ka paudha रखना केवल धार्मिक रूप से ही नहीं बल्कि वैज्ञानिक रूप से भी लाभकारी माना जाता है। शास्त्रों में तुलसी को पूजनीय, पवित्र और लक्ष्मी माता का स्वरूप माना जाता है, इसलिए घर में तुलसी का होना अनिवार्य होता है। कहते हैं जिस घर में तुलसी होती है वहाँ देवी देवताओं का वास रहता है। वैज्ञानिक तौर पर तुलसी के पौधे से लाभकारी तत्व रिलीज होते हैं जो घर में मच्छरों व अन्य कीट पतंगों के प्रवेश को कम करते हैं। तुलसी के पत्ते बहुत सी बीमारियों में काम आते हैं, जबकि तुलसी की चाय पीने से पेट दर्द और सिर दर्द छूमंतर हो जाता है। इसके अलावा भी तुलसी के ढेरों फायदे होते हैं, इसलिए घर में tulsi ka paudha लगाया जाता है। लेकिन tulsi puja के कुछ नियम और विधि होती है जिसके बारे में सभी को पता नहीं होता, इसलिए आए हम आपको तुलसी की पूजा कैसे करें और तुलसी के पूजा के नियमों के बारे में बता रहे हैं। tulsi puja करने के लिए सबसे पहले पूजा की प्लेट, एक शुद्ध जल का लोटा, गंगा जल, अगरबत्ती या धूप बत्ती, घी का दीपक, हल्की और सिंदूर इकट्ठा कर लें। अब आंगन में रखी तुलसी के पास जाएं और सर्वप्रथम तुलसी जी को प्रणाम करें। उसके बाद जल अर्पित करते हुए इस मंत्र को पढ़ें। महाप्रसाद जननी सर्व सौभाग्य वर्धिनी आदि व्याधि हरा नित्य तुलसी त्वम नमोस्तुते नमो स्तुते। मंत्र पढ़ने के बाद उन्हें सिंदूर और हल्दी अर्पित करें। दोस्तों, अगर आप इस मंत्र को नहीं पढ़ सकते तो ओम तुलसी माताए नमः मंत्र का जप करें, सिंदूर और हल्दी अर्पित करें, क्योंकि यह उनका श्रृंगार है। इसके बाद तुलसी जी के समक्ष घी का दीपक और धूप बत्ती, अगरबत्ती जलाएं। इसके बाद शालिग्राम और वृंदा देवी को स्मरण करके तुलसी जी का जयकारा लगाएं। अब तुलसी माँ की आरती गाएं और फिर परिवार के लिए सुख समृद्धि की कामना करें। अगर आपके घर में तुलसी जी है और आप उनकी नियमित रूप से पूजा अर्चना करते हैं तो इन नियमों को जानना आपके लिए आवश्यक है। शास्त्रों के अनुसार एकादशी, रविवार के दिन और सूर्य ग्रहण व चंद्र ग्रहण के समय तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ने चाहिए। इसके अलावा रात में और बिना उपयोग के भी तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ने चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति को दोष लग सकता है। घर में तुलसी होने पर रोजाना नियमित रूप से Tulsi puja करना चाहिए और शाम के समय तुलसी में दीपक अवश्य जलाना चाहिए। कहते हैं जिस घर में शाम के समय तुलसी के पास दीपक जलता है वहाँ सदैव लक्ष्मी जी विराजमान रहती हैं। घर के आंगन में तुलसी होने से कई तरह के वास्तु दोष समाप्त होते हैं और परिवार की आर्थिक स्थिति भी बेहतर होती है। tulsi ka paudha होने से परिवार के सदस्यों और घर को बुरी नज़र नहीं लगती और घर में किसी भी तरह की नकारात्मक ऊर्जा भी सक्रिय नहीं हो पाती। इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है। अगर घर में लगा हुआ tulsi ka paudha सूख जाए तो उसे किसी नदी या बहते पानी में प्रवाहित कर देना चाहिए, क्योंकि घर में सूखा पौधा रखना अशुभ माना जाता है। किसी प्रसाद या खाने पीने की चीज में तुलसी का सेवन करते समय इस बात का खास ध्यान रखना चाहिए कि उन्हें चबाएं नहीं बल्कि निगल लें। इस तरह तुलसी का सेवन करने से कई रोगों में लाभ मिलता है, क्योंकि इसमें पारा धातु के कई तत्व होते हैं जिन्हें चबाने से दांतों को नुकसान हो सकता है, इसलिए तुलसी के पत्ते चबाएं नहीं। शिवलिंग और गणेश जी के पूजन में तुलसी के पत्ते का प्रयोग वर्जित होता है, जिसके पीछे अलग-अलग मान्यता है, इसलिए इन दोनों के पूजन में तुलसी का प्रयोग नहीं किया जाता। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। तो आप हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों से शेयर करें। नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें, जिससे कि आपकी हर मनोकामना पूरी हो सके। तो मिलते हैं अगले नए वीडियो तक के लिए दोस्तों, जय माँ लक्ष्मी।